प्रिश्टा क्या कहलाता मेर दादी गायू को सुनाने वाली है क्योंकि कहीं न कहीं गायू पर भी इन सब का आरोप लगने वाला है दरसल गायू ने हमेशा नायरा को कलती समझा है जिसकी वजह से कहानी में लीप भी आया था और कोईगास नायरा और कार्थी और कायरफ से अलक हो गए थे लेकिन अब नायरा की मात के बाद दादी का गुसा पुटे का गायू पर और दादी बहुत कुछ सुनाने वाली है और साथ ही कायरफ का खयाल अपने वाली है कि मुझे माफ कर दो तो यानि कहानी में रिष्टे अब ठीक हो जाएंगे जब नायरा चली जाएगे पर नायरा के जाने के बाद को इंकास का क्या हाल होगा और इनकी जिन्दगी कैसे शुरू होगी आगे के अपडेट चानली के लिए सबस्क्राइब की जोए हमारा चानल